Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है कि room में कितने ampere का MCB लगाएं। दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने बात की थी कि room की फिटिंग कैसे की जाती है, जिसमें हमने दो बल्ब, एक पंखा, एक सॉकेट और एक एसी के फिटिंग करके बताया था कि उसके कनेक्शंस कैसे करने हैं। और हमने room में दो circuit बनाए थे जिसमें हमने एसी का circuit अलग बनाया था, उसके लिए हमने अलग MCB लगाया था, और लाइटिंग circuit जिसमें बल्ब, पंखा या सॉकेट वगैरह आती है उसको हमने एक अलग circuit बनाया था जिसके लिए हमने अलग MCB का यूज किया था। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारा room का लाइटिंग circuit है जिसमें हमने पंखा या बल्ब वगैरह लगाए थे उसके लिए हमें कितने ampere का MCB का यूज करना है। मतलब अगर हमें अपने घर में room के लिए MCB डिसाइड करना है कि किस रेटिंग का MCB लगाना है तो वो हम कैसे चूज करेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे कि room का जो टोटल लोड है वो कितना है। ठीक है दोस्तों, हम दोस्तों सेम का सेम लोड कैलकुलेट करेंगे। इसमें हम एसी को कंसीडर नहीं करेंगे क्योंकि जो एसी है वो अलग circuit में हमने कनेक्ट किया था। ठीक है, हम इस वाले लोड को कंसिडर करेंगे कि ये टोटल लोड कितना है, जिसमें हम बल्ब और पंखा वगैरह कंसिडर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोड कैलकुलेशन करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आपको पता है कि हमने room में दो बल्ब कनेक्ट किए थे, तो यहाँ पर हम दो बल्ब मान के चलेंगे। इसके अलावा दोस्तों हमने एक पंखा भी लगाया है room में और एक हमने सॉकेट का भी इस्तेमाल किया है room में। ठीक है, अगर आप ध्यान दें तो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि यहाँ पर हमने दो बल्ब कनेक्ट किए हैं, एक पंखा कनेक्ट किया है और एक सॉकेट कनेक्ट की है। ठीक है, अब हमें इसका टोटल लोड कितना बनता है उसे कैलकुलेट करना है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब हम सबसे पहले जो हमारा बल्ब वन है इसको हम मान के चलेंगे कि ये एक एलईडी बल्ब है और ये इसकी जो रेटिंग है वो 40 वाट है। ठीक है, मतलब जो ये हमारा बल्ब है ये 40 वाट का है और जो हमारा बल्ब टू है जिसको हम 100 वाट का बल्ब मान के चलेंगे, क्योंकि दोस्तों जो हमारे पुराने बल्ब होते थे इनकैंडेसेंट टाइप वो 100 वाट का बल्ब होता था। तो हम ये भी मान के चलेंगे कि हमने room में एक एलईडी बल्ब लगाया है और एक इनकैंडेसेंट बल्ब लगाया है। ठीक है, अब जो दोस्तों हमारा पंखा है इसका जो रेटिंग होती है हमें पता है कि ये नॉर्मली 80 वाट का पंखा होता है हर घर में। ठीक है, 80 वाट से ऊपर कोई पंखा नहीं होता, इससे कम का आजकल पंखे चले हैं जैसे बीएलडीसी फैंस। ठीक है, तो हम मान के चलेंगे कि जो हमारे पंखे की वाटेज है वो 80 वाट है। अब दोस्तों जो हमारी सॉकेट है वो 5 ampere की सॉकेट होती है, तो इसकी ampere रेटिंग के हिसाब से जो हम इस पर मैक्सिमम लोड कनेक्ट कर सकते हैं वो 800 वाट तक लोड कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए हम मान के चलेंगे कि जो सॉकेट है इसका जो कनेक्टेड लोड है वो मैक्सिमम 800 वाट मान के चलेंगे। ठीक है, अब दोस्तों हमारे पास हर किसी इक्विपमेंट की रेटिंग्स भी आ गई है और हर कोई इक्विपमेंट भी आ गया है जो हमने अपने रूम में यूज किया है। ठीक है, अब हम इसको टोटल कर लेंगे तो हमारे पास टोटल लोड आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो हम क्या करेंगे, इन सारी की सारी वाटेज को ऐड कर लेंगे। ठीक है, तो जब हम दोस्तों इसे ऐड करेंगे तो हमारे पास टोटल लोड आ जाएगा रूम का, जो कि 1020 वाट बनता है। ठीक है, अब हमारे पास लोड कैलकुलेशन आ गई है रूम की। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि जो ये हमारा रूम है जिसमें हमने दो बल्ब लगाए हैं, एक पंखा लगाया है, एक सॉकेट लगाया है, इस circuit का जो टोटल लोड बनता है वो 1020 वाट बनता है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों हम करंट कैलकुलेशन करेंगे कि जो हमारा 1020 वाट का लोड है, अगर हम उसे टोटल एक टाइम पे चला देते हैं तो वो टोटल कितना करंट कैरी करेगा। ठीक है, तो अब हमारे पास पहले लोड तो आ गया है जो कि 1020 वाट है। अब हम फॉर्मूले का यूज करेंगे power equal to voltage into current into cos phi. ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर जो वोल्टेज है, जो वो वोल्टेज है जो हम यूज करेंगे, जो हम घरों में यूज करते हैं, करंट हमें फाइंड आउट करना है और कोस फाई हमारे पास पावर फैक्टर है। ठीक है, अब दोस्तों जो हमारे पास यहाँ पर पावर है वो 1020 वाट है, क्योंकि हमने टोटल लोड से निकाला है कि जो हमारी पावर है वो 1020 वाट बनती है। अब घरों में जो वोल्टेज यूज करते हैं वो हमारे पास 230 वोल्ट आती है। ठीक है, आपको पता है कि आपके घर में सिंगल फेज जो वोल्टेज आती है वो 230 वोल्ट आती है और जो कोस फाई है जिसे हम पावर फैक्टर मान के चल रहे हैं वो हम घर में 0.9 मान के चलते हैं। वैसे दोस्तों सिंगल फेज में इसे कंसीडर ना भी करें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यहां से हम इस फॉर्मूले से करंट की वैल्यू निकालेंगे तो हम simple current equal to power divided by voltage into cos phi, हमने कुछ नहीं किया, इस फॉर्मूले से करंट की वैल्यू निकाली है। अब हम इस फॉर्मूले में सभी की सभी वैल्यूज को डालेंगे, जैसे पावर, वोल्टेज और कोस फाई। ठीक है, तो जब हम इन वैल्यूज को डालेंगे तो कुछ इस हिसाब से हमारे पास रिलेशन आ जाता है एक हज़ार बीस भाग दो सौ तीस गुना पॉइंट नाइन। ठीक है, अब हम जो इसकी डिनोमिनेटर की वैल्यू है इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा एक हज़ार बीस भाग दो सौ सात। अब दो सौ सात दोस्तों आया है दो सौ तीस को जब हमने पॉइंट नाइन से गुना किया है। अब दोस्तों जब हम इस फिगर को कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा करंट जो कि ये टोटल लोड लेगा। ठीक है, तो जब हम इसे कैलकुलेट करते हैं तो ये हमारे पास आ जाता है चार पॉइंट नौ दो ampere. इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम अपने रूम का पूरे का पूरा लोड एक टाइम पे चला देते हैं जो कि एक हज़ार बीस वाट है, तो वो जो टोटल करंट लेगा वो चार पॉइंट नौ दो ampere लेगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इसके अलावा हम जो इलेक्ट्रिकल कैलकुलेशंस है इसमें एक फैक्टर ऑफ सेफ्टी भी मान के चलते हैं। ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि पूरा चार पॉइंट नौ दो ampere लोड ही लेगा जो हमारा लोड है। इसके अलावा हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी मानते हैं, क्योंकि मान लो कि कई बार जैसे पंखा ही आपका शॉर्ट हो जाए या उसमें कोई खराबी हो जाए तो वो लोड ज्यादा लेने लग पड़ता है, और सॉकेट में अगर आप 800 वाट से ज्यादा लोड कनेक्ट कर दो तो उसको भी हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी में कंसिडर करेंगे। तो दोस्तों जो हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी है वो 15 परसेंट से 25 परसेंट तक मान के चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इन दोनों का सेंटर ले लेंगे, मतलब 20 परसेंट लेंगे, तो हम 4.92 ampere का 20 परसेंट निकालेंगे, ठीक है। तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है 0.99 ampere, ठीक है। अब मतलब जो 4.92 का 20 परसेंट है वो 0.99 ampere है, इसको हम 0.99 ampere को इस करंट में ऐड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास टोटल करंट आ जाएगा after considering factor of safety कि जो हमारा लोड है वो कितना करंट लेगा। तो ये हमारे पास आ जाता है 5.91 ampere. तो इसको हम अप्रोक्सीमेटली मान के चलें तो हमारा लोड लगभग 6 ampere तक करंट लेगा, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों हमें पता लग गया कि जो हमारा लोड है उसके अक्रॉस जो करंट जाएगा वो 6 ampere जाएगा, ठीक है। अब हमें MCB selection करनी है। अब हमें टोटल लोड का भी पता है और जो टोटल लोड है हमारा वो करंट कितना लेगा वो भी हमें पता लग गया है कि 6 ampere है। अब हमें MCB की सिलेक्शन करनी है। तो पहले हमें यह पता होना चाहिए कि जो MCB की रेटिंग्स market में अवेलेबल है वो कितनी है, ठीक है। दोस्तों जो हमारी market में अवेलेबल एमसीबीज हैं वो एक ampere, दो, तीन, चार, छह, दस ampere, तेरह ampere, सोलह ampere, बीस ampere, पच्चीस ampere, बत्तीस ampere, चालीस ampere, पचास ampere, तिरसठ ampere और सौ ampere तक market में अवेलेबल है। और इससे ज्यादा रेटिंग की हम MCB अपने घर में यूज भी नहीं करते क्योंकि इससे ज्यादा कनेक्टेड लोड किसी भी घर में होता ही नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों हमें पता लग गया कि जो हमारा लोड है वो कितना करंट लेता है। अब हमें यह भी पता है कि जो market में अवेलेबल एमसीबीज हैं उनकी रेटिंग्स क्या है। तो हम सीधे इस लिस्ट में से देखेंगे कि कौन सा MCB हम यूज कर सकते हैं इस करंट के लिए, ठीक है। तो हमारा जो लोड है वो करंट ले रहा है 6 ampere. तो अगर हम इस लिस्ट में से देखें तो एक हमारे पास MCB है जो 6 ampere का है, ठीक है। बट दोस्तों अगर हम 6 ampere का MCB यूज करेंगे तो ये बार बार ट्रिप करता रहेगा, तो हमें थोड़ा सा हायर रेटिंग का MCB यूज करना है। तो इसके बाद जो अगली रेटिंग आती है इस लिस्ट में वो है 10 ampere की। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा लोड है तो इसके लिए हमें 10 ampere के MCB का यूज करना चाहिए, ठीक है। तो हमारे पास यहां पर MCB selection होगी 10 ampere. इसका मतलब ये हुआ कि दोस्तों जो हमारे पास एक room है जिसमें हमने दो बल्ब लगाए हैं, एक पंखा लगाया है, एक सॉकेट लगाया है, उस circuit के लिए जो हमें MCB यूज करना है वो हमें 10 ampere का यूज करना है। इसी प्रकार से दोस्तों आप किसी भी room के लिए, किसी भी पर्टिकुलर लोड के लिए सेम फॉर्मूला यूज करके निकाल सकते हो कि आपको कितने ampere का MCB यूज करना है। तो दोस्तों I hope आपको इस video से काफी कुछ सीखने को मिला होगा और आपको अगर video ये अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.